स्वागत है आप सभी का Auto Tales पर एक नई video के साथ। तो आज की video में बात करेंगे हमारे जो कार का suspension होता है, फ्रंट suspension, उससे में आने वाली आवाज़ों से कुछ रिलेटेड टॉपिक पर और साथ ही टायर से आने वाली कुछ अनइवन सी आवाज़ों के बारे में, जो काफ़ी अनोइंग तो होती ही है, साथ में गाड़ी चलाते वक्त हमें काफ़ी डिस्टर्ब भी करती हैं। तो सबसे पहले हम इस टायर को ओपन कर लेते हैं ताकि मैं आपको अच्छे से समझा पाऊँ। तो सबसे जो मेन चीज़ होती है वो होता है इसमें ये जो कंट्रोल आर्म होता है, लोअर कंट्रोल आर्म भी जिसको बोला जाता है। तो कई बार होता है कि इसके जो बॉल जॉइंट होते हैं जो कनेक्टेड रहते हैं हमारे जो टायर के पीछे हब से, वो जब घिस जाते हैं तो वो स्टीयरिंग टर्न करने में वो आवाज़ करते हैं। दूसरी तरफ अंदर की तरफ इसमें जो बुशेस होते हैं, अगर ये बुशेस कट जाएँ तो भी हमारा टायर बम्प्स में जाने पर आवाज़ करता है। मेनली इसकी आवाज़ हम तब नोटिस कर पाते हैं जब हम गाड़ी उठाते हैं फर्स्ट गियर में या फिर जब हम गाड़ी रोकते हैं, क्योंकि अब ये इसलिए होता है क्योंकि देखिए बुश अगर कट जाए तो फिर वो बुश अपनी जगह पर स्थिर नहीं रहते, मतलब आगे पीछे वो करते रहते हैं। जैसे कि स्टेबलाइजर जो रॉड है हमारे स्टेबलाइजर बार है, ये इससे कनेक्टेड रहती है। इसके पीछे भी देखिए आप ये बुशेस लगे हुए हैं, तो ये बुश भी अगर कट जाएँ तो इसकी वजह से भी जब हम गाड़ी को उठाएंगे या फिर रोकेंगे या फिर कभी गाड़ी बम्प्स में जाएगी तो वहाँ पर ये आवाज़ क्या झटके कर, मतलब इसकी वजह से बम्प्स में ये अनइवन सी एक नॉइस भी कर सकते हैं या फिर कई बार झटका भी अनइवन से एक झटका लगता है। अब जो देखिए जो जैसे कि ये हम हमारे जो स्टेबलाइज़र का रॉड है, स्टेबलाइजर बार है, ये आगे जाकर क्रॉस मेंबर से ये ब्रैकेट के थ्रू कनेक्टेड होता है। इसमें भी देखिए हमारे बूसेस लगे हुए हैं, रबड़ के बूसेस हैं, तो ये भी जब कट जाते हैं तो ये सेम चीज़ इनमें भी यही होता है कि जब हम गाड़ी उठाते हैं या फिर गाड़ी को रोकते हैं तो फिर ये स्टेबलाइज़र जो की वजह से इसमें भी एक झटके टाइप के लगते हैं। मेनली जो स्टेबलाइज़र होता है, स्टेबलाइज़र मतलब पूरी कार को स्टेबल करता है, इसकी जो काम होता है कार की जो स्टेबिलिटी होती है उसको कंट्रोल करना होता है, तो वहाँ पर इसका भी बुशेस का सही रहना बहुत सही है। इसके साथ साथ बात आती है हमारे suspension की, तो suspension के लिए तो देखिए suspension से भी आवाज़ आती है, उस आवाज़ को चेक करने का तरीका मैं अभी आपको आगे बताऊंगा। मेनली क्या होता है, हम स्टीयरिंग को टर्न करते हैं तो ये आवाज़ करता है, चलती हुई गाड़ी में पता नहीं चलेगा, लेकिन कभी आप इस चीज़ को बंद गाड़ी मतलब इंजन बंद हो वहाँ पर आप स्टीयरिंग को मोड़िएगा, तब आपको इसमें से नॉइज़ फील होगी। मैं भी आपको आगे दिखाऊंगा इसको। ये देखिए इसको मैंने डिटैच कर लिया इनसे हब से। अब मैं इसको ये स्क्रू ड्राइवर की हेल्प से इधर उधर जब मैं रोटेट करूँगा, मूव करूँगा तो इसमें से एक आवाज़ आएगी, मतलब ये मेरे वालों में से नहीं आ रही है, मैं मैं आपको दिखाने के लिए कर रहा हूँ। अगर उसमें से आवाज़ आती है तो आप इसको खुलवा के एक बार इसके अंदर अच्छे से ग्रीसिंग करवा लीजिएगा। इसके कंपोनेंट्स में जितना भी होता है ये हो जाता है, कर देते हैं मैकेनिक इसको भी, और इसके बाद इससे भी आवाज़ आना बंद हो जाएगा, ठीक है। बाकी इसमें कोई दिक्कत नहीं होती है, ठीक है। उसके बाद हमारे जो ये आते हैं हमारे ये जो स्टीयरिंग के जो एंड आते हैं, स्टीयरिंग की रॉड होती है तो इसमें भी आवाज़ आती है। इसकी आवाज़ चेक करने के लिए आपको सब क्या करना पड़ेगा, स्टीयरिंग को पूरा आप एक तरफ को पूरा मोड़ लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद इसके अंदर जो सीवी जॉइंट होते हैं अगर उनमें प्ले होगी तो आप इसको आ, जब पुश करेंगे अंदर बाहर अंदर बाहर की तरफ पुश करेंगे तो इसमें प्ले होने आपको फील होने लग जाएगा। तो ये जो इसके अंदर जो बूट होते हैं, बूट के अंदर जो जॉइंट्स होते हैं, अगर इनमें प्ले आने लग जाएगी तो ये तो एक क्लियर इंडिकेशन है कि आपको इसको चेंज कराना होगा। और बाकी इसके अलावा जो अंदर की तरफ से ये हमारे जो एक्सल लगा होता है, अगर एक्सल के सीवी जॉइंट से आवाज़ आती है तो उनको चेक करने का तरीका तो सबसे अच्छा यही है कि आप इनको आ, मतलब खोल आ, मतलब खोल कर भी चेक कर सकते हैं। लेकिन एक मेन जो रीज़न मतलब एक मेन जो इंडिकेशन है मैं आपको बता देता हूँ। जब आप स्टीयरिंग को टर्न करके आप कहीं पर गाड़ी को मोड़ेंगे तो आप ये कट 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 की एक आवाज़ सुनेंगे। तो मेनली इसीलिए होता है जब आपकी जो इसके सीवी जॉइंट्स के अंदर जो ग्रीसिंग ख़त्म हो जाती है, जो एक्सेल होता है उसके अंदर ग्रीसिंग होती है इन बूट्स के अंदर, बूट के अंदर जो सीवी जॉइंट्स होते हैं उनकी जो ग्रीसिंग ख़त्म हो जाती है तो लोग क्या करते हैं जब इनको खुलवाते हैं तो इनमें नॉर्मल सिंपल सी ग्रीस डाल देते हैं। एक्चुअली वो सिंपल सी ग्रीस इसमें पड़ती ही नहीं है, इसमें high high pressure high load वाली ग्रीस पड़ती है जो कि मेनली लोग डालते नहीं है, लोगों को पता भी नहीं होता कई बार। तो लेकिन इस वजह से बाद में क्या होता है, हाई टेम्परेचर ग्रीस का यूज़ होना चाहिए पर नहीं होता, तो वो जो नॉर्मल सी ग्रीस होती है वो घिस जा मतलब टाइम के टाइम के साथ साथ धीरे धीरे पूरी ख़त्म हो जाती है। तो जो सीवी जॉइंट्स होते हैं वो वो मतलब विदाउट ग्रीसिंग के चलने लग जाते, बिना लुब्रिकेशन के चलने लग जाते। तो इस वजह से भी क्या कहते हैं इनमें जो आवाज़ आने लग जाती है बाद में, इसी वजह से जो हमारा जो एक्सल ख़राब होने का मेन चांसेस वही होता नहीं तो हमारे एक्सल में कुछ होता नहीं है ऐसा ख़राब होने के लिए। एक बार जहाँ से खुल जाए और उसकी अगर ग्रीसिंग ख़त्म हो जाए तो उसके जो सीवी जॉइंट्स होते हैं वो ख़राब हो जाते हैं। और मेन चीज़ इसका जो ये जो कंट्रोल आर्म है, कंट्रोल आर्म पे ध्यान देना बहुत ज़रूरी है क्योंकि पूरी चीज़ गाड़ी का लोड होता है जो बहुत ज़्यादा इस पर भी निर्भर करता है कि इस पर कितना लोड है। तो इसका जो बॉल जॉइंट्स है इसको प्रॉपर वे में चेक करते रहना चाहिए। मैं इस पर भी एक प्रॉपर Video बनाऊँगा और इसको अगर इसकी चेंजिंग पर भी Video बनाऊँगा और साथ में बताऊँगा इसके बॉल जॉइंट्स को ख़राब या सही है कैसे इसको पता करें और कैसे चेंज करना होता है। तो बस दोस्तों आज के लिए Video में इतना ही था। बाकी आपको कोई अगर ऑटोमोबाइल से रिलेटेड या कार से रिलेटेड कोई इन्फॉर्मेशन अगर आपको चाहिए होगी तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं, मैं आपके सवालों का जवाब देने की कोशिश करूँगा। तो उम्मीद करता हूँ आपको ये Video पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करना, शेयर करना, Channel पर नए हैं तो subscribe करना। मिलते हैं नेक्स्ट Video पर किसी ऐसे ही टॉपिक के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।